हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, घर हो या किचन, अगर आप कहीं भी काम कर रहे हो तो बहुत सावधान रहना पड़ता है। इसमें बहुत सी ऐसी Tips And Tricks हैं जो आपके बहुत काम आएंगी, साथ ही साथ आपके घर के खर्चे भी कम हो जाएंगे, वरना हो सकता है बहुत ही बड़ा नुकसान। आज की वीडियो में बहुत ही बढ़िया इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ और वीडियो देखने के बाद आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। हमारा पहला टिप है जूने को लेकर। दोस्तों, इस तरीके के जूने का यूज़ अक्सर घर में बर्तन धुलने के लिए करते हैं, स्टील का हो या प्लास्टिक का, इस तरीके से जूने का यूज़ बर्तन धुलने के लिए ही किया जाता है। लेकिन आज मैं आपको एक और तरीका बताऊंगी यूज़ करने का, जिसके बाद आप इसको बर्तन धोने के अलावा दूसरे कामों में भी यूज़ कर पाएंगे। तो वो क्या तरीका है, आइए जान लेते हैं। ध्यान से देखिएगा दोस्तों। कई बार ऐसा होता है हमारी जो कैंची होती है, चाहे वह सिलाई मशीन वाली हो या घर में नॉर्मली यूज़ करने वाली, कई बार धार कम हो जाती है। तो कैंची को बिना मार्केट जाए, बिना पैसे खर्च किए घर पर कैसे तेज़ करते हैं, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। आप गैस ऑन कर लीजिए और गैस पर आप बस कुछ ही सेकंड के लिए इस कैंची का जो आगे वाला हिस्सा होता है अच्छे से सेक लीजिए। जब ये पूरी तरीके से अच्छे से गर्म हो जाए, ध्यान रखिएगा हाथ थोड़ा बचा कर कीजिएगा क्योंकि कैंची गर्म है। उसके बाद आप क्या करेंगे, स्टील का जो जूना देख रहे हैं आप, इसके ऊपर आपको कैंची चलाना है। आपको लगातार कुछ ही देर के लिए चलाना है क्योंकि कैंची गर्म है, इसकी धार बहुत अच्छे से तेज़ हो जाएगी। तो इस तरह से कैंची की धार कुछ ही सेकंड में तेज़ हो जाएगी। फ्रेंड्स, तो इस तरह आपका काफ़ी सारा खर्चा भी बचेगा, आपका काम भी आसान हो जाएगा और आपके लाइफ स्टाइल भी आसान हो जाएगी। आशा करती हूँ दोस्तों ये वाली टिप आप सभी को बहुत अच्छी लगे और पसंद आए। आप देख सकते हैं इसकी धार कितनी तेज़ हो चुकी है पहले से। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। हमारा अगला टिप है कोलगेट को लेकर। अक्सर हमारे पास टूथपेस्ट ख़त्म हो जाता है और फिर हम उनको उठाकर फेंक देते हैं, लेकिन इसमें काफ़ी सारी टूथपेस्ट बची रहती है। तो बची हुई टूथपेस्ट को किस तरह से बाहर निकालना है आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। आपको सबसे पहले ले लेना है बेलन, जिससे हम रोटियाँ बेलते हैं, और इस तरह आगे की तरफ प्रेस करना है।
दो से चार बार आप प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे जितना भी टूथपेस्ट था वो आगे की तरफ आ जाएगा और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये कोई नई टिप नहीं है, बहुत से लोगों को ये टिप पता होगी, पर ये टिप उन लोगों के लिए है जो इस टिप को नहीं जानते हैं। तो आशा करती हूँ ये टिप आप सभी को अच्छी लगी होगी और यूज़फुल रहे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। फ्रेंड्स, हमारा अगला टिप है कांच के बर्तन को लेकर। फ्रेंड्स, कांच के बर्तनों को हम डेली यूज़ में नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से ये घर पर रखे रखे पीले पड़ जाते हैं और इनमें पानी का धब्बा भी पड़ जाता है। तो इसके लिए मेरे पास है बहुत ही बढ़िया तरीका जो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले आपको ले लेना है नमक। नमक वही जो हम खाने में यूज़ करते हैं, सिंपल प्लेन वाइट वाला। अगर आपके पास वाइट वाला नमक नहीं है तो आप काले नमक का भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे कोई भी धब्बा हो आसानी से छूट जाएगा। नमक डालने के बाद आपको ले लेना है कोई भी पुराना ब्रश और चारों तरफ अच्छे से सफाई कर लेनी है। बाकी आप कुछ भी मत डालिए, आप देखेंगे नमक जितना भी पीलापन है अच्छे से निकाल देगा। जितने भी चाय कॉफ़ी के दाग हुए सारे के सारे रिमूव हो जाएंगे। छोटा सा टिप है, आप लोग ज़रूर आजमाइएगा। ये सारी गंदगी को खींच कर निकाल देता है और पीलेपन भी आसानी से चला जाता है। हमने ब्रश से इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब नॉर्मली पानी से वॉश कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं ये पहले की तुलना में अभी कितना ज़्यादा चमक रहा है, बिल्कुल नए जैसा। तो इस टिप को ज़रूर यूज़ कीजिएगा, आपके पुराने बर्तन भी एकदम चमक कर नए जैसे हो जाएंगे। आपको मैं ये वाला गिलास भी साफ़ करके दिखाती हूँ। इस पर भी अच्छे से रगड़ लेंगे चारों तरफ, पर ध्यान रहे ब्रश को यूज़ करने से पहले हल्का सा गीला ज़रूर कर लें। तो इस गिलास पर भी हमने अच्छे से चारों तरफ रगड़ लिया है। अब इसको हम नॉर्मली पानी से वॉश करके देखेंगे कि ये कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है। फ्रेंड्स, इसे हमने नॉर्मली पानी से वॉश कर लिया है, कोई भी साबुन नहीं यूज़ किया है। आप देख सकते हैं पहले की तुलना में कितना ज़्यादा साफ़ हो चुका है। पहले जितना पीलापन था वो सब ख़त्म हो चुका है सिर्फ नमक की वजह से। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वाली टिप आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है और यूज़फुल रहने वाली है। तो इस तरह से आप घर पे पड़े पुराने बर्तनों को एकदम नया कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप है हमारा कोलगेट को लेकर।
मिल्टन की बोतल तो हम सबके पास होती ही है। कोई भी बोतल हुई उसे सही तरीके से साफ़ करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो मेरे पास है बहुत ही बढ़िया तरीका जिसे आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। कभी-कभी क्या होता है ना, पानी तो हम पीते रहते हैं, तो आपने अक्सर देखा होगा इसके नीचे तले में गंदगी बैठ जाती है क्योंकि वहाँ तक हमारा हाथ नहीं पहुँच पाता जिससे हम उसे साफ़ कर सकें। और साथ में ही बोतल के अंदर आ जाता है पीलापन और अजीब सी स्मेल। इसके लिए एक छोटा सा टिप बता रही हूँ। इससे जो बोतल के नीचे के तले हैं ना, वो भी अच्छे से साफ़ हो जाएंगे और स्मेल भी नहीं आएगी। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर पेस्ट ले लिया है जो कि खाली हो चुका है, पर थोड़ा बहुत पेस्ट तो बाकी रहता है, पर हम उसे खाली समझकर फेंक देते हैं। पर इसे फेंकने के बजाय इसे रीयूज़ कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे छोटे-छोटे काट कर अंदर डाल देंगे। पेस्ट से ये अच्छे से साफ भी हो जाएगा और ये जो छोटे-छोटे टुकड़े हम डाल रहे हैं, इससे क्या होगा, इस बोतल के अंदर तक जाकर लगेगा और ये बोतल है ना अच्छे से साफ़ हो जाएगी। इसको डालने के बाद अब मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी। बाकी आपको इनो, नमक कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, बस पानी डालिए। पानी डालने के बाद इसका जो ढक्कन है उसे अच्छे से बंद कर लीजिए और बोतल को अच्छे से सेक कर लीजिए, हिला लीजिए। बस इस छोटे से काम से आप देखेंगे कि बोतल बहुत अच्छे से जगमगा जाएगी। ये टूथपेस्ट हम अक्सर फेंक देते हैं जब ये खाली हो जाता है, पर फेंकने के बजाय आप इसे इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। देखिए, इसको मैंने अच्छे से हिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब आप क्या कीजिए, इसके पानी को फेंक दीजिए और साफ़ कर लीजिए। और आप देख सकते हैं बोतल की तली कितनी चमक गई है। जो स्मेल आ रही थी, जो पीलापन था, वो सब ख़त्म हो गया है। तो इस टिप को आप लोग ज़रूर आजमाइएगा। आशा करती हूँ दोस्तों ये सभी टिप आप सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी और यूज़फुल रहे। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको यूज़फुल और अच्छी ज़रूर लगी होगी और आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा जिससे ये tips उनके भी काम आ सके। Thanks for watching. Please subscribe the channel and press the like button and share this video. It's really make me happy.